और पूरे समाज को खड़ा करना है तो जिसको खड़ा करना है उसको मैं और मेरा भूलना पड़ेगा। और मैं और मेरा भूलने का प्रयास करते तो जितना वो कम होता है उतना भगवान आता है। जहां मैं है वहां वो नहीं रहते ना, प्रेम गली अति सांकरी जिसमें दो न समाए। जहां हरि है मैं ना ही, जहां मैं हूं हरि ना है, ऐसा कहते हैं। तो मैं जाता है तब हम आता है, हम ही अपनापन है और अपनापन ही अध्यात्म है, अपनापन ही भगवान है, विश्वरूप भगवान है, नर में नारायण है। जन्म में जनार्दन को देखना ये आध्यात्मिक साधना का एक भाग है। अपने अंदर भगवान की अनुभूति करना, इससे पूरी नहीं होती वो साधना। ये होने के बाद भी थोड़ा बाकी रहता है। वो बाकी क्या रहता है कि जो अपने आप में आप देख रहे हो वो सब में देखो, और आपने अगर पहले सब में देख लिया तो आपको अपने आप में देखने के लिए अलग से कुछ नहीं करना पड़ता, वो अपने आप होता है। इसलिए संत तुकाराम महाराज कहते हैं कि जो मराठी में जे का रंजले गांजले त्यासी म्हणे जो आपुले, तोची साधू ओळखावा देव तेथेची जाणावा। जो वंचित है, अभावग्रस्त है, पीड़ित है, उनको जो अपना कहता है वही साधु है, भगवान का वास उसी में है। तो सेवा की प्रेरणा हमारी क्या है? मैंने किया ये नहीं है, अपनों के लिए किया ये है। वो अपनापन समाज को जोड़ता है। धर्म का वही आधार है। कर्मकांड ये धर्म का आधार नहीं, वो देशकाल परिस्थिति अनुसार वो चलते रहता है, लेकिन असली धर्म का आधार वही है। सबको सुखी होना है, सबको साथ उन्नति में चलना है। मेरे, मुझे शरीर का भी सुख चाहिए, मन का भी सुख चाहिए, बुद्धि का भी सुख चाहिए, तीनों एक साथ चाहिए। एक के लिए दूसरा कम करूं तो सुख नहीं मिलेगा, तो बिना आत्मा के वो हो नहीं सकता। मनुष्य भी सुखी होना चाहिए, समूह भी सुखी होना चाहिए और पर्यावरण भी ठीक रहना चाहिए। तीनों एक साथ करने हैं तो परमात्मा के बिना हो नहीं सकता। मेरी सारी इच्छा पूरी हो और इच्छा पूरी करने के सारे साधन मेरे हाथ में हो, और ये सब करके मुझे अंत में मुक्ति भी मिले, ये बिना धर्म के हो नहीं सकता। क्योंकि इसमें जो अपनेपन का धागा है वही परमात्मा है, वही आत्मा है, वही धर्म है। धर्म सबको जोड़ता है, सबको उन्नत करता है। तो ये अपनेपन के धर्म को निभाना, मैं और मेरा छोड़ के अपनों के लिए काम करना, ये समाज में जितना होगा उतना समाज बनेगा, और समाज बनेगा तो देश बनेगा।